आज मैं आपके लिए लाया हूँ बहुती बहतरीन गेम दोस्तों जो की खिली गए थी 1945 में साबडेल टूर्णामेन में इस गेम में दोस्तों वाइट प्लेयर थे अलक्जेंडर अलकिन और इन्होंने अपने अपोनेंट को सिर्फ 15 ही मौव में हरा दिया था तो चलिए हम बिना समय करा है चलते हैं गेम की तरफ कैसे अलक्जेंडर अलकिन ने 15 मौव में अपने अपोनेंट को चेक मेंट कर दिया तो गेम की शुरुआत होई वाइट प्लेयर हैं अलक्जेंडर अलकिन उन्होंने गेम की शुरुआत की बाइप्लेइंग दीफोर अपने ने मौव किया d5, c4, e6, queen's gambit decline ये गेम जो दोस्तो qgd में transpose होगे, queen's gambit decline ने तो गेम को continue करते हुए अलक्जेंडर अलकिन की ने मौव किया, knight to f3, knight to f6, bishop g5, pinning the knight, bishop g4, check, knight c3, blocking the check, d capture c4 now e4 pawn push, idea क्या है दोस्तों यहाँ पर e4 pawn push का threat है, पहला threat है यहाँ पर knight के उपर pressure बनाना है, दूसरा threat है जो c4 का pawn है, वो हमें capture करना है तो यहाँ पर black ने मौव किया, c5 pawn push, center pawn पर attack, white ने यहाँ पर मौव किया, bishop capture c4, c capture d4, knight capture d4, queen to a5, putting more pressure on the c3 knight तो यहाँ पर जो c3 का knight है, उस पर pressure रागा दोस्तों, तो please आप video को pause किजिए और बताइए कि यह position में अगर आप white से खेलेंगे, तो आप game को कैसे continue करेंगे, आपके answers हमें comment में बताइएगा, आपके comment का मुझे इंतजार रहेगा उमीद है दोस्तों, आपने वीडियो को pause किया होगा और आपको move मिला होगा, यहाँ पर game को continue करने के लिए, अलेक्जेंडर अलेक्टिंगी ने move किया, bishop capture f6, ना ब्लाक ने move किया, bishop capture c3, check, b capture c3, queen capture c3, check, यहाँ पर white ने move किया, king to f1, and bishop capture c4, check, अब यह जो 200 position है, यह कासे critical position है, यहाँ पर white के पास दो option है, या तो वो king को even पर move करें, या तो वो king को g1 पर move करें, तो आप अगर white से खेलेंगे यह position में, तो आप king को कहाँ move करें, e1 या चीवन, अपने answer हमें comment में जरूर बताईएगा दोस्तो, यह position में अलेक्जेंडर अलेक्टिंग जी ने move किया, king to g1, यह move जो है, वो game में खेली गयती, but, क्या होगा अगर king को move करेंगे, e1 पर, difference क्या है दोस्तो, यहाँ पर यह position में, white का जो planning है, वो है, rook c1 check, rook c1 attacking on the queen, और जैसी queen move होगा, तो हम bishop को catch कर लेंगे, यह problem क्या है, यहाँ पर हमारा king है, वो e1 पर है, और यह diagonal जो है, e1 का, यह open है, तो यह queen जो है, वो move हो जाएगा, queen जो है, वो move हो जाएगा, check में, और बात में, जैसी आप king safe करते है, तो bishop भी safe हो जाएगा, तो यह reason है, यह reason के वाज़े से, Alexander अलखिंगी ने move किया, king to g1, अब यहाँ पर queen before check नहीं आ रहा, आप देख सकते है, queen before check नहीं आ रहा, और white का यहाँ पर planning क्या है, कि अगर यहाँ पर black ने इस bishop को capture किया, f6 पे, तो हमारा rook c1 जो है, आ रहा है, और यह bishop जाएगा, उसके बाद रूख भी जाएगा, तो यही रिजन है, यहाँ पर black जो है, वो bishop को capture नहीं कर सकता, इसलिए black ने game में move किया, shot castle, एक बार फिर दोस्तों, आप प्लीज वीडियो को pause कीजिए, और बताईए comment में, कि आप यह position में अगर आप white से खेलेंगे, तो आप game को कैसे continue करेंगे, game में Alexander अलखिन जी ने move किया, queen to g4, idea का है दोस्तों, यहाँ पर pawn को pin किया, plus checkmate का threat है, अब checkmate को save करने के लिए black के पास एक ही option है, वो है, g6, game को आगे continue करने के लिए, Alexander अलखिन जी ने move किया, e5 pawn push, idea क्या है, अब यहाँ पर queen, white की queen, और black की queen, दोनों same line में है, तो जैसे ही यह knight move हो जाएगा, discover attack आ जाएगा, so, black ने यहाँ पर move किया, knight to c6, अब यह knight जो pin है, उस pin piece के पर pressure बना है, अब उन knight को save कैसे करना है, please video को pause किजे, और आप बताइए कि अगर आप यहाँ पर white होंगे, करेंगे, अगर आप knight move करते हैं, तो queen hanging है आपका, और knight को move नहीं करते हैं, तो knight hanging है, आपका जो knight है, उसके उपर double attack है, knight से भी attack है, और queen से भी attack है, उमीद है दोस्तों, आपने वीडियो को pause किया होगा, और आपको move मिला होगा, brilliant move, यहाँ पर Alexander लाकिंजी ने move किया, knight to f5, और यहाँ पर black ने resign कर दिया, अगर यहाँ पर black queen capture queen करता है, तो knight at six checkmate मिट, और अगर यहाँ पर black जो है, वो checkmate को save करने की कोशिश करता है, अगर black यहाँ पर rook को move करता है, checkmate को save करने के कोशिश करता है, तो simple queen capture queen, गेम लास्ट उम्मीद है दोस्तों आपको ये गेम पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्ली चैनल को लाइक करें शेर करें कमेंट करना ना भूलें सब्सक्राइब करें मिलते हैं अमारे नेक्स वीडियो में बाई बाई